Hello guys, welcome to Winncode. आज हम देखेंगे कि हम AWS पे बकेट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, यूज़र कैसे क्रिएट कर सकते हैं, देन हम उस बकेट को उस यूज़र की परमिशंस कैसे असाइन कर सकते हैं कि वो यूज़र उस बकेट को यूज़ कर सके। तो हम सबसे पहले जाते हैं, हम मेरे पास ये मैंने रिसेंटली ओपन किया इसलिए यहाँ पे ऑप्शंस आ रहे हैं। तो आपको यहाँ से सर्च करना है I am. I am पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आप IAM पे क्लिक करना है। IAM पे क्लिक करने के बाद आपके ना साइड में लिस्टिंग आ जाएगी, साइड बार में लिस्टिंग आएगी, तो उस पर क्लिक करना है यूज़र्स पे। हमें क्योंकि एक यूज़र क्रिएट करना है सबसे पहले, तो ऐड यूज़र पे क्लिक करेंगे, यूज़र का नाम डालेंगे, कुछ भी डाल सकते हैं आप, अपना नाम डाल सकते हो, मैं विन कोड डाल देता हूँ। और यहाँ पे ऑप्शन में चेक बॉक्स में पूछ रहा है कि हमें उस यूज़र को, जो भी हम यूज़र क्रिएट कर रहे हैं उसको यहाँ पे इस console का एक्सेस देना है या नहीं देना है। तो मेरे को console के एक्सेस नहीं चाहिए अभी, मेरे को सिर्फ आ, उसी यूज़र को बकेट की परमिशंस देनी है, उसको console का कोई एक्सेस नहीं देना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ से मेरे पास तीन ऑप्शंस आ रहे हैं, add user to a group, copy permissions, attach policy directly. तो मेरे पास कोई भी पॉलिसी अभी क्रिएटेड नहीं है ऑलरेडी, तो मैं डायरेक्ट अटैच नहीं कर सकता, ना ही मेरे पास परमिशंस कुछ अभी क्रिएटेड है, तो मैं इसी ऑप्शन को सिलेक्टेड रखता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। देन यहाँ से हमारे पास ऐसा कुछ नहीं है, तो नेक्स्ट पे क्रिएट यूज़र पे क्लिक कर देता हूँ मैं। तो ये हमारे यूज़र क्रिएट हो चुका है। इस यूज़र पे क्लिक करेंगे तो ये आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि यूज़र का ए आर एन क्या है, क्रिएटेड कब का है, यहाँ पे बहुत सारी ये डिटेल्स आ जाती हैं। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, अब हमें बकेट क्रिएट करनी है। तो यहाँ पे जाके मैं सर्च करता हूँ S3Bucket. तो S3 पे क्लिक करते हैं तो ये हमारे पास ये ऑप्शन आ जाता है। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ नए टैब में। यहाँ से अपनी S3 buckets open हो जाएंगे। यहाँ पे अभी कोई भी बकेट हमारे पास है नहीं, इसलिए यहाँ पे ये व्यू आ रहा है। अदरवाइज अगर हमारे पास बकेट्स क्रिएटेड होंगे तो यहाँ पे हमारे बकेट्स की लिस्ट आ जाएगी डायरेक्टली। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक बकेट क्रिएट कर लेता हूँ। बकेट का नाम डालेंगे, जैसे कि आप जो भी यहाँ पे नाम डाल सकते हो, जो आपका मन करे वहाँ पे, माई बकेट, बट आपका नाम हमेशा यूनिक होना चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ देखो, bucket name must be globally unique. ठीक है, तो आप अपने बकेट का नाम ऐसा डालना कि वो ग्लोबली यूनिक ही रहे। और मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि यहाँ से आप AWS का रीजन वो सिलेक्ट करें जो सबसे आपके नियरेस्ट में हो, ताकि आपका जो भी बकेट का कंटेंट है वो फास्ट डिलीवरी करेगा आपके पास। ठीक है, और यहाँ से मैं सिलेक्ट करता हूँ ऑब्जेक्ट की ओनरशिप, वो आप नहीं करोगे तो भी चलेगा, बट आप यहाँ से कर भी सकते हो।
ठीक है, ओनरशिप में आप यहाँ से ACL को इनेबल करके यहाँ पे ओनरशिप असाइन कर सकते हो। बकेट के ओनर प्रेफर्ड है, ऑब्जेक्ट राइटर है, वो आप अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकते हो। ठीक है, मैं यहाँ से ऑब्जेक्ट राइटर कर देता हूँ ताकि जो ऑब्जेक्ट राइट कर रहा है उसी को उसकी परमिशंस हो, ऐसा कर सकते हैं। बट मैं अभी के लिए डिसेबल कर देता हूँ। एक यहाँ पे ऑप्शन ये वाला है कि हम बकेट का जो कंटेंट है वो प्राइवेट रखना है या पब्लिक रखना है। यहाँ पे लिखा हुआ ब्लॉक ऑल पब्लिक एक्सेस, कि ये बकेट मीन्स एक टाइप से इसके अंदर जो भी कंटेंट होगा वो एक टाइप से प्राइवेट होगा। अगर हमें उस डेटा को पब्लिक करना है कि जैसे मान लो कि मेरे पास यूज़र्स के इमेजेस हैं, तो यूज़र की प्रोफाइल इमेजेस तो कोई भी देख सकता है, तो हम उसको इसको रिमूव कर सकते हैं इस परमिशन को। अगर अदरवाइज अगर हमारे पास मान लो कि हमारे पीडीएफ्स हैं और प्राइवेट हैं, हम यूज़र को डायरेक्टली शो नहीं करना चाहते किसी को भी जिसके पास लिंक हो, कोई भी उनके पास एक्सेस नहीं देना चाहते, तो हम इसको ऐसे ही रखेंगे। अभी के लिए ये कंटेंट प्राइवेट, अगर आपको पब्लिक करना है तो यहाँ पे इसको अनक्लिक कर देंगे, अनचेक कर देंगे। ठीक है, नीचे आप नीचे जाओगे तो यहाँ से कुछ भी एक बार आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आप क्रिएट बकेट पे क्लिक कर दोगे। क्रिएट बकेट पे क्लिक करते ही आपकी बकेट रेडी है, बकेट क्रिएटेड हो गई है। मैं बकेट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे बकेट्स की डिटेल्स आ जाएंगी, क्या है इसके अंदर, ऑब्जेक्ट्स की लिस्टिंग आ जाएगी अगर आपके आपने यहाँ पे अपलोड करोगे तब। प्रॉपर्टीज़ में जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो बकेट का ARN क्या है। यहाँ पे जाएंगे हम, अब भाई क्या करना है, हमें यूज़र की परमिशंस देनी है इस बकेट को। तो हमें क्या करना है, नीचे आएंगे थोड़ा सा, बकेट में पॉलिसी ऐड करेंगे कि कौन कौन यूज़र इसको एक्सेस कर सकता है। तो एडिट करूँगा मैं इसको। एडिट पे करने के बाद हमें पॉलिसी जनरेट करनी पड़ेगी, तो PolicyGenerater पे क्लिक करता हूँ मैं, यहाँ पे जाता हूँ, पॉलिसी जनरेट करेंगे तो यहाँ पे टाइप ऑफ पॉलिसी सिलेक्ट करेंगे, S3 bucket policy. यहाँ से ओलो करना है या डिनाई करना है, हमें ओलो करना है, यूज़र को परमिशन देनी है उसको यूज़ करने की। अब प्रिंसिपल के अंदर हमारे यूज़र का ARN डालना है हमें, तो यूज़र का ARN हमारे पास ये है, कॉपी करेंगे इसको, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ठीक है, ये हमारे पास AWS की सर्विस अमेजन S3 हम यूज़ करने वाले हैं। अब आपके पास ऑप्शन है कि आप जो मर्जी उसको परमिशंस उसको दे सकते हो, पर्टिकुलर परमिशंस भी असाइन कर सकते हो, गेट ऑब्जेक्ट, ऑल ऑब्जेक्ट की, डिलीट की, पुट की। मैं उसको ऑल परमिशन दे देता हूँ इस यूज़र को। ठीक है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे दे सकते हैं। अब यहाँ पे आपका है अमेजन रिसोर्स नेम, यहाँ पे आपका आएगा बकेट का ARN। मैं यहाँ से बकेट का ARN copy करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे स्लैश और स्टार ऐड कर देता हूँ ताकि वो इस बकेट के अंदर का कंप्लीट डेटा को एक्सेस कर पाए। ऐड स्टेटमेंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके पास ये प्रिंसिपल क्रिएट हो चुका है, तो यहाँ पे मैं जनरेट पॉलिसी पे क्लिक करता हूँ तो ये हमारी पॉलिसी जनरेट हो चुकी है। इसको हमें कॉपी पे कॉपी करना है यहाँ से।
मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी, इसको बकेट पे जाना है। यहाँ पे जो हमारा पॉलिसी वाला व्यू है यहाँ पे इसमें मैं क्लिक करता हूँ इस फील्ड में। पेस्ट करने के बाद जस्ट आपको सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। तो आपकी परमिशंस ऐड हो चुकी हैं। अब ये वाला यूज़र जो हमने क्रिएट किया था Winncode के नाम से, अब ये इस बकेट को एक्सेस कर पाएगा, इसमें कंटेंट अपलोड कर पाएगा, सब कुछ कर पाएगा। इस बकेट की कंप्लीट परमिशंस हमने इसको असाइन कर दी हैं। ठीक है गाइस, तो इस वीडियो में आज सिर्फ इतना ही है कि हम हमने एक यूज़र क्रिएट किया है, एक बकेट क्रिएट किया है और उस यूज़र को इस बकेट को यूज़ करने के लिए परमिशंस असाइन की हैं, उसको पॉलिसी दी है। ठीक है, तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। होप करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको अच्छे से समझ आया तो आप इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, आपको समझ आया कि नहीं आया। और हम नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक्स पे बनाएं, आपको कुछ टॉपिक्स पे हेल्प चाहिए हो तो हम उस पर आपको वीडियो बना के देंगे। और गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.